नमस्कार साथियों, EXAMgyan Mantra में आप सभी मेरे साथियों का बहुत बहुत स्वागत है। तो साथियों, इस वीडियो में हम लोग आज दो तीन इम्पोर्टेंट पॉइंट्स के बारे में अपनी चर्चा करने वाले हैं। एक तो आयोग ने गन्ना पर्यवेक्षक, ठीक है, cane super visor का जो सिलेबस है उसको डिसाइड कर लिया है, सिलेबस ऑफिशियली जारी भी कर दिया है, तो इसके बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। उसके साथ साथ एक अभी छात्र ने, एक मेरे छोटे भाई ने, ठीक है, एक वीडियो भेजी कि सर देखिए ये तो एक sir S C S C cut off बता रहे हैं और इनकी वीडियो भी लगभग अस्सी नब्बे हज़ार लोगों ने देख ली है, तो क्या इतने सारे ए जी टी ए के छात्र हैं और क्या इतने आ, सारे फॉर्म अब डाले जाएंगे ए जी टी ए में, इसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। और पैट की कट ऑफ से लेके आप लोग लगातार, ठीक है, कई क्वेश्चंस पूछते रहते हैं, तो इसके बारे में भी देखो मैंने बता दिया, फिर से मैं इसके बारे में चर्चा करने वाला हूँ, ठीक है, तो डिटेल में सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मैं बतला दूंगा, ठीक है। जो भी साथी हमारे ए जी टी ए एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, EXAMgyan Mantra पे अगर आप नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ए जी टी ए एग्ज़ाम के लिए सबसे विश्वसनीय चैनल आप सभी के सामने EXAMgyan Mantra बन के पिछले दिनों में उभरा है, ठीक है। हर एक जो इम्पोर्टेंट जानकारी है, बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी यहाँ पे हम लोगों ने आपको प्रोवाइड की है और विश्वसनीय तरीके से आगे भी हम लोग प्रोवाइड करते रहेंगे, चाहे नोटिफिकेशन की डेट हो, विज्ञापन कब तक आएगा, आपके स्टडी मटेरियल और साथ ही साथ हर एक चीज़ में, ठीक है। तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे कि सभी अपडेट, सारी चीज़ें आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें, टाइम टू टाइम पता होती रहें। सबसे पहले दोस्तों हम लोग गन्ना पर्यवेक्षक के सिलेबस को ही डिस्कस कर लेते हैं। आयोग ने देखो ऑफिशियली ही, ठीक है, इसको जारी कर दिया है। तो ये अपना विज्ञापन है, ठीक है, ए जी टी ए का साथियों ये विज्ञापन है, प्राविधिक सहायक ग्रुप सी मुख्य परीक्षा, ठीक है, अपना जो विज्ञापन ये आ, अपना निकाला गया है। सातवां विज्ञापन ये UPSSSC का PET 2023 के माध्यम से निकाला गया था, ठीक है, और जब ये जारी किया गया, चलो इसमें अपने टीए से जो cane super visor के सिलेबस से रिलेटेड जानकारी अगर साथियों हम लोग देखें तो देखो यहाँ पे सारी चीज़ें आपकी क्लियर होना आपको स्टार्ट हो जाएंगी। इस पॉइंट को आप देखो, विषय ये जो आपका लिखा दिख रहा है आपको, प्राविधिक सहायक ग्रुप सी यानी कि टीएसी के बारे में बात की जा रही है, अपने टीए के बारे में बात की जा रही है, एवं गन्ना पर्यवेक्षक व समान समकक्ष योग्यता और अर्हता वाली सीधी भर्ती के रिक्त पदों पर चयन हेतु लिखित परीक्षा की परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम की स्वीकृति, ठीक है, इसको पूरा हम लोग देखते हैं।
पाठ्यक्रम की ये जो स्वीकृति है, ठीक है, इसमें सीधा सीधा आपको बताया गया है स्वीकृति अनुमोदन प्रदान किए जाने के संबंध में, यानी कि टीए गन्ना पर्यवेक्षक और इसके समान समकक्ष अर्हता वाली अपनी भर्ती का सिलेबस एक समान साथियों ये अपना रहेगा अब, ठीक है। एग्रीकल्चर की अपनी टीए वैकेंसी, केन सुपरवाइजर और इसके समान समकक्ष जो भी वैकेंसी आयोग निकालेगा उसका सिलेबस आपका समान ही रहेगा, ठीक है। जैसा कि जो आपका AGTA का सिलेबस बताया गया है उसी प्रकार से, ठीक है, जैसे कि आपको ये दिख रहा है यहाँ पे प्राविधिक सहायक ग्रुप सी एवं गन्ना पर्यवेक्षक व समान समकक्ष योग्यता वाले भर्ती के रिक्त पदों पर चयन हेतु लिखित परीक्षा की परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम इस प्रकार से रहेगा जो यहाँ पे बताया गया है। प्रश्नगत परीक्षा में एक प्रश्न पत्र होगा जिसमें कुल 100 प्रश्न साथियों पूछे जाएंगे तथा समयावधि दो घंटे आपको मिलेगी। यानी कि गन्ना पर्यवेक्षक का भी जब पेपर होगा तो 100 क्वेश्चन पेपर में आएंगे, दो घंटे इसकी परीक्षा के लिए आपको समय मिलने वाला है। वन बाई फोर की निगेटिव मार्किंग इसमें आपकी रखी जाएगी, ठीक है। ये बता दिया गया है कि 25% अर्थात एक बटे चार की निगेटिव मार्किंग होगी और ये आपकी बताई गई है। अब इसमें परीक्षा योजना यानी कि आपका सिलेबस क्या रहेगा ये भी बता दिया गया है। तो जो आपका, ठीक है, ये अपना पेज नंबर 19 है, ये पेज नंबर साथियों नोटिफिकेशन का 20 है, इसको आप लोग चेक कर सकते हैं आराम से। तो जो अपना सिलेबस टीए के लिए साथियों रखा गया है सेम वही सिलेबस आगामी गन्ना पर्यवेक्षक की जो वैकेंसी आपकी आएगी उसके लिए भी आपको देखने को मिलेगा। गन्ना पर्यवेक्षक में भी जैसे कि मैंने आपको सबसे पहले यूट्यूब पे बताया था कि पैंसठ क्वेश्चन एग्रीकल्चर के आएंगे, पैंसठ क्वेश्चन गन्ना पर्यवेक्षक में भी आएंगे, पंद्रह क्वेश्चन आपके कंप्यूटर के गन्ना पर्यवेक्षक में भी आएंगे और बीस क्वेश्चन आपके उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान के गन्ना पर्यवेक्षक की परीक्षा में भी आपको देखने को मिलेंगे। तो जो सिलेबस अपना AGTA का है सेम सिलेबस आपका केन सुपरवाइजर, ठीक है, गन्ना पर्यवेक्षक और उसके समकक्ष सभी भर्तियों का आपको समान सिलेबस देखने को साथियों मिलने वाला है। तो एक सिलेबस की तैयारी में दो वैकेंसीज की आपकी तैयारी होगी। और ये भी देखो केन सुपरवाइजर के लगभग एक हज़ार पोस्ट का अधियाचन UPSSSC के पास था। तो भविष्य में, ठीक है, आ, हम लोग बिल्कुल उम्मीद कर सकते हैं कि पेट 2023 के लास्ट में या फिर 2024 से तो उम्मीद इसकी पूरी पूरी है कि गन्ना पर्यवेक्षक की एक भर्ती आपको देखने को मिले और यही सिलेबस उस भर्ती में आपको देखने को साथियों फिर मिलेगा, ठीक है, क्योंकि आयोग ने खुद कह दिया है कि समान जो समकक्ष भर्तियां हैं ये तीन, ठीक है, इनके लिए ये आपका परीक्षा पूरा आपकी रहेगी, ठीक है, परीक्षा योजना इस प्रकार से आपकी रहेगी। देखो फिर से यहाँ पे देख लो, सीधा सीधा बताया गया है।
प्राविधिक सहायक ग्रुप सी, टीएसी यानी अपनी एजीटीए, गन्ना पर्यवेक्षक और समान समकक्ष। तो सेम इन तीनों का आपका जो सिलेबस है आप सभी को देखने को मिलने वाला है। ठीक है, तो ये तो सिलेबस से रिलेटेड आप सभी के जितने भी क्वेश्चंस थे उनका लगभग मैंने उत्तर देने का प्रयास किया है। और सिलेबस उत्तर देने का प्रयास किया आयोग ने खुद ऑफिशियली यहाँ पे बता दिया है। उसके बाद साथियों हम लोग बात यहाँ पे करते हैं आपके थोड़े पीईटी के कट ऑफ के बारे में। तो देखो, मैं कई बार आप सभी को बता चुका हूँ, ठीक है, कि पीईटी में आपका सेफ स्कोर आयोग ने खुद यहाँ पे बताया है कि ना तो आपका शून्य अंक होना चाहिए और ना शून्य से कम होना चाहिए। ठीक है, किसके लिए? पैट से जो फॉर्म आ रहे हैं उनसे फॉर्म डालने के लिए। अब क्या है कि वैकेंसीज पर निर्भर करती है आपकी एक तो, ठीक है, कट ऑफ पीईटी की। टीए में आप सभी जानते हैं चौंतीस सौ छियालीस पदों का विज्ञापन अपना निकाला गया है। मिनिमम आयोग तीस गुना अभ्यर्थियों को साथियों बुलाता है, तो लगभग एक लाख प्लस ये कैंडिडेट बनते हैं। मैं मान सकता था कि अपनी कट ऑफ दस पंद्रह चली जाती अगर वैकेंसी ये अपनी 2022 के पैट से आती, लेकिन आप लोग खुद अपने साथियों से, आप, आपके साथ जो छात्र पढ़ते थे उनसे ही पूछ लो, संख्या में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने 2023 का पैट आपका किसी भी कारण से या तो फॉर्म नहीं डाला। वैकेंसी देखो लगातार लेट हुई है आपकी, 2021 के पैट से वैकेंसी क्या कहा गया था, ठीक है, उसके बाद वैकेंसी 2000 ना तो 21 से आई ना 2022 के पैट से आई, तो बहुत सारे छात्रों ने सोचा कि लगातार ये ऐसे ही चलता रहेगा। तो 2023 का बहुत सारे छात्रों ने फॉर्म नहीं डाला और जिनने फॉर्म डाला था तो सेंटर दूर दूर गए थे, तो बहुत सारे लोगों ने अपना पेपर नहीं दिया था 2023 वाला, ठीक है। तो इस कारण से बहुत ही कम छात्र इस बार हैं। अंदाजे के अनुसार मेरे अकॉर्डिंग अगर मैं बताऊं तो साठ हज़ार छात्रों से ज़्यादा यहाँ पे छात्र नहीं होंगे। अब ऑफिशियली ये जानकारी साथियों तब पता चल पाएगी जब आपके एक मई के बाद फॉर्म पूरे डल जाएंगे। उसके बाद मैं एक आरटीआई डाल दूंगा कि कितने लोगों ने, ठीक है, फॉर्म इसके डाले हैं, तो ऑफिशियली हम लोगों को जानकारी आयोग के माध्यम से हम लोगों को प्रोवाइड कर दी जाएगी कि कितने छात्रों ने टीए का फॉर्म डाला है। और आप लोग देख लेना, साठ से पैंसठ हज़ार लोग इससे ज़्यादा फॉर्म आपके नहीं डाले जाने वाले हैं, क्योंकि 2023 के पैट से आपकी वैकेंसी आ रही है। अब देखो, एक तो छात्रों को देखो नुकसान हुआ है, जो हमारे साथी हैं लगातार दो सालों में जिन्होंने इंतज़ार किया, किसी कारण से अगर उन्होंने ये पेपर नहीं दे पाया पैट का, तो वो फॉर्म के लिए अब मतलब कि एलिजिबल नहीं रहे।
एक और यूपी के जो छात्र हैं, स्पेशली मैं अगर आप आपको बताऊँ, अगर आप यूपी के छात्र हैं और आपने 2023 का पैट दिया था, एक आपके लिए बेनिफिट ये है कि अदर स्टेट वाले छात्र बहुत ही कम आपके इसमें फाइट कर पाएंगे। क्योंकि देखो, जब यूपी वाले ने पैट नहीं दिया तो एमपी, राजस्थान, बिहार वाला कौन आ रहा है पैट देने, ठीक है। तो अदर स्टेट वाले, अब ये नहीं है कि कोई भी आपको छात्र नहीं मिलेगा, लेकिन संख्या अगर हम लोग देखें तो उस कंपैरिजन में बहुत ही ज़्यादा कम आपकी रहेगी। मान लो बिना पैट की वैकेंसी निकलती, पूरा भारत डाल पाता फॉर्म, आपका उत्तराखंड का छात्र भी डालता फॉर्म जनरल की कैटेगरी में, आपका राजस्थान का छात्र भी डालता, बिहार का डालता, मध्य प्रदेश का तो डालता ही डालता छात्र फॉर्म। लेकिन अब बिहार के भी बहुत से कंपैरिजन में मान लो कि बिना पैट के अगर सौ छात्र फॉर्म डालते तो पैट के बाद बीस से पच्चीस ही डालेंगे फॉर्म, ठीक है। एमपी के अगर सौ फॉर्म डालते तो इस पैट के बाद आपके बीस से पच्चीस छात्र ही डालेंगे। तो ऐसा इस कंपैरिजन में कंपटीशन उस लेवल पे ज़रा सा कम आपको देखने को इसमें मिल जाएगा, ठीक है। क्योंकि एमपी के छात्र भी लगातार आपकी आरयू वगैरह की तैयारी करते रहते हैं, बिहार के बीएचओ वगैरह की तैयारी करते हैं और कृषि पर्यवेक्षक की आपके राजस्थान के छात्र भी तैयारी करते हैं। तो उस कंपैरिजन में अगर हम लोग देखें तो छात्र एक तो बेनिफिट हुआ है जिन्होंने पैट दिया है उनको, और एक बड़ा, ठीक है, डिसएडवांटेज यहाँ पे छात्रों को प्राप्त हुआ है जिन्होंने पैट यहाँ पे किसी भी कारण से नहीं दे पाया है, ठीक है। तो साथ साथियों ये है पूरी कट ऑफ, मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, अगर आपका पॉजिटिव में स्कोर है, ठीक है, दशमलव के दो अंकों तक, ठीक है, जैसे आपका ये भी अंक है तब भी आप शॉर्ट लिस्ट इसमें हो जाओगे। अब ऐसा नहीं जीरो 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 एक, तो नोटिफिकेशन में खुद लिखा है कि दशमलव के दो अंकों तक, ठीक है, दशमलव के दो अंकों तक। मैं नोटिफिकेशन में ही आपको ये थोड़ा बता देता हूँ आगे चल के, ठीक है, जहाँ अपना ये पैट का बताया गया है, तो इसमें ही हम लोग थोड़ा आपका क्लियर कर लेते हैं चयन का आधार, ठीक है। ये आयु वगैरह दी गई है, ये आपकी अर्हताएँ वगैरह दी गई हैं कि कौन-कौन से छात्र इसमें अपना फॉर्म डाल पाएंगे। अब पैट का ऊपर दिया गया होगा इसमें, तो इसको एक बार हम लोग अपना पूरा देख लेते हैं। बड़ी मेहनत के बाद दोस्तों, लगातार कई बार आयोग जाने के बाद ये वैकेंसी आपकी आपको देखने को मिल रही है। चार पांच पन्ने का तो एक कोर्ट केस वाला ही UPSSSC ने देखो एक घोषणा वगैरह अपना पूरा दे दिया कि कौन-कौन से छात्र ऐसे हैं, ठीक है, जो इसका फॉर्म अपना कोर्ट केस के बाद अप्लाई कर पाएंगे। चलिए तो इसमें थोड़ा देख लेते हैं अपना कि कहाँ पर शॉर्ट लिस्टिंग की अपनी व्यवस्था पूरी की गई है। नोटिफिकेशन के स्टार्टिंग में ही पूरा अपना देख लेते हैं इसको। ये अपना विज्ञापन है साथियों, ठीक है, विज्ञापन निकाला गया था चार तीन दो हज़ार बाईस को। और देखो पैट की कट ऑफ का उल्लेख ये किया गया है यहाँ पे।
इसमें आप लोग देखो तो देखो ये साफ साफ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इस परीक्षा में प्रतिभाग हेतु केवल वही अभ्यर्थी, ठीक है, यहाँ से आप लोग अगर इसको देखना प्रारंभ करो, ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं जो प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2023 यानी पीईटी में सम्मिलित हुए हैं एवं उन्हें आयोग द्वारा स्कोर कार्ड वैध सकारात्मक स्कोर के साथ जारी किया गया है। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2023 में वास्तविक स्कोर अथवा नॉर्मलाइज स्कोर में शून्य या उससे कम नकारात्मक अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा हेतु शॉर्टलिस्ट नहीं किया जाएगा। अब देखो टीए में चौंतीस सौ छियालीस पद हैं, तीस गुना इसमें बुलाएंगे तो शून्य से ज़्यादा, ठीक है, जो भी अभ्यर्थी हैं वो इसमें एलिजिबल रहेंगे। इसके साथ साथ इसमें हर एक चीज़ आपकी बता ही दी गई है, ठीक है। बाकी परंतु जब आयोग के स्तर पर जांच के अधीन औपबंधिक श्रेणियों के अभ्यर्थियों की प्रकरण में अंतिम निर्णय नहीं लिया जाता तब तक इन श्रेणियों के अभ्यर्थियों को आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली मुख्य परीक्षा में आवेदन की औपबंधिक रूप से अनुमति इस प्रतिबंध के प्रदान की जाती है, ठीक है। तो ये कुछ ज़्यादा इम्पोर्टेंट अपना नहीं है, जो मुझे आपको बताना था वो मैंने आपको यहाँ पे पूरा पूरा बता ही दिया, ठीक है। तो साथियों ये है और सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने आपको बता दी। मैं फिर से आपसे बोलने दे रहा हूँ भैया, जीरो से ज़्यादा जिसका भी यहाँ पे स्कोर है, ठीक है, जीरो से जीरो से अधिक, ठीक है, जीरो दशमलव अगर दो पाँच, जीरो दशमलव एक जीरो इतना भी आपका स्कोर है तब भी आप टीए की तैयारी करो, आप लोग शॉर्ट लिस्ट हो जाओगे आपकी मुख्य परीक्षा के लिए, ठीक है। एक और इम्पोर्टेंट साथियों जानकारी आप सभी को मुझे प्रदान करना है। आप सभी जानते हैं आपकी तैयारी के लिए ब्रह्मास्त्र 2.0 BATCH EXAMgyan Mantra पे हम लोगों के द्वारा चलाया जा रहा है। अब लगातार इसमें क्लासेस भी हम लोगों ने डालना स्टार्ट कर दी हैं, जैसे कि आज ही, ठीक है, आठ मार्च की आप तीन क्लासेस हम लोगों ने इसमें अपलोड की हैं, धनिया, मेथी और सौंफ। चूँकि इसमें हम लोग BATCH आपको पता है पिछले दो माह से ये चल रहा है, ठीक है, दो माह में बहुत सारी हम लोगों ने एग्रीकल्चर की क्लासेस डाली, प्रैक्टिस सेट डाले, बहुत सारे अन्य क्लासेस भी डाली इसमें, ठीक है, नोट्स पीडीएफ भी इसमें डालेंगे। चवालीस क्लास स्पेशली एग्रीकल्चर की एग्रोनॉमी की इसमें हम लोगों ने कंप्लीट कर दी हैं। आप सभी जानते हैं जो आपके सिलेबस का फसल उत्पादन वाला पार्ट है तो उसमें दो चीज़ें आपको पढ़नी है, एक तो पढ़ना है आपको एग्रोनॉमी और एक पढ़ना है उसमें हॉर्टिकल्चर। तो BATCH में अगर आप लोग BATCH को बाय करेंगे तो आपकी एग्रोनॉमी तो लगभग पूरी इसमें ख़त्म करवा ही दी गई है, उसकी आप लाभ ले सकते हैं, जल्दी से अपना सिलेबस कवर कर सकते हैं। हॉर्टिकल्चर दो तीन क्लासें एग्रोनॉमी की और बची हैं, इसको कंप्लीट करके हम लोग हॉर्टिकल्चर अपना प्रारंभ कर देंगे। BATCH में एक और चीज़ मैंने यहाँ पे आप सभी के लिए प्रोवाइड करना प्रारंभ कर दी है, जैसे कि आ, मैंने क्लास करवाई है, बहुत सारे कल छात्रों का मेरे पास फ़ोन आया कि सर मैं कोई जॉब करता हूँ या अपनी तैयारी करता हूँ। तो देखो, जो भी साथी हमारे जॉब करते हैं, जो भी हमारे साथी अन्य किसी ठीक है चीज़ में आ, मतलब की तैयारी में ज़्यादा समय नहीं दे पाते हैं, उनके लिए यहाँ पे हम लोग BATCH में पीपीटीज़ भी ये डालना अब प्रारंभ करेंगे। महत्वपूर्ण जो टॉपिक हैं जो बिना समझाए आप लोग अपना याद करके तैयार कर सकते हैं, तो उनकी इस प्रकार से पूरी पीपीटी हम लोग यहाँ पे डाल देंगे जिससे कि आप उनको पढ़ पाएँ। जैसे कि ये मसाले वाली जो फसलें हैं जिसमें कि हम लोगों ने जीरा करवाया आपका, उसके बाद आपका कंप्लीट कराया गया इसमें धनिया, उसके बाद हम लोगों ने इसमें करवाया मेथी को, उसके बाद कंप्लीट करवाया सौंफ को, ठीक है। तो ये जो आपकी क्लासेस हैं, ठीक है, आप क्लासेस को अगर देखना चाहें तो उसमें अन्य चीज़ें भी हम लोगों को समझाते हैं, लेकिन अगर आप क्लास किसी कारण से नहीं देख पाते हैं तो आप इस पीपीटी को खोल के, ठीक है, अपनी पूरी क्लासेस का रिवीजन कर सकते हैं, उनको पढ़ सकते हैं कि क्या मुझे अपना तैयार करना है इस टॉपिक का। और सारी चीज़ें वन ऑफ द बेस्ट तरीके से इसमें प्रोवाइड आप सभी को हम लोग कर ही रहे हैं और शानदार तरीके से इससे जुड़ के आप लोग अपनी तैयारी को कर सकते हैं। एक और चीज़, ब्रह्मास्त्र 2.0 BATCH की जो फ़ीस हम लोगों ने तीन दिनों के डिस्काउंट के बाद रखी थी, दो सौ निन्यानवे रुपये साथियों इसमें फ़ीस रखी गई थी। बहुत सारे साथी इसमें 200 से ज़्यादा ही साथी इस BATCH में जुड़े हैं, 200 प्लस साथी इस BATCH में अपनी वन ऑफ द बेस्ट तैयारी को साथियों कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे कहीं अगर दिखेगा दिखेगा तो मैं आपको बता भी दे रहा हूँ, पीपल्स पे यहाँ पे आपको दिख जाएगा लगभग। ठीक है, तो 212 लोग यहाँ पे अपनी तैयारी को कर रहे हैं, यहाँ पे आपको देखने को ये मिल जाएगा। ब्रह्मास्त्र BATCH में जुड़ के 212 लोग जैसे कि ये आपको दिख रहे हैं अपनी तैयारी कर रहे हैं इसमें जुड़ के। और मैं वादा करता हूँ जितने भी लोग BATCH में जुड़े हैं, शानदार कंटेंट, फीस भले ही छोटी सी है, दो सौ निन्यानवे रुपये की आपसे ली गई है, बहुत ही नाम मात्र की, जिसमें शानदार कंटेंट, पीपीटी, नोट्स वगैरह और प्रैक्टिस सेट वगैरह सब कुछ आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। ठीक है, तो साथियों आज महादेव अपने प्रभु शिवरात्रि है, ठीक है, हर हर महादेव सबसे पहले तो आप सभी को। ये जो डिस्काउंट है, अब देखो इसको बढ़ाने का रीज़न, मैं तीन दिन के लिए और ये डिस्काउंट आपका लगातार चालू रखूँगा, आप इसमें जुड़ें, शानदार तरीके से अपनी तैयारी करें। क्या है इसको बढ़ाने का रीज़न, मैंने कई छात्रों ने मुझे कुछ क्लिप्स भेजी अन्य यूट्यूब चैनल्स की, तो वो लोग कह रहे हैं कि देखो मैं अगर 2500 का, मैं अगर 2000 का, मैं अगर 1500 का कोई कोर्स बेच रहा हूँ तो अन्य कोचिंग वाले तो दो सौ निन्यानवे में वो आपको क्या प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, तो आप सभी को मैं दिखा ही रहा हूँ कि मैं क्या प्रोवाइड कर रहा हूँ, और मैं इतना भी प्रॉमिस कर रहा हूँ कि उनसे अच्छा कंटेंट, आप यूट्यूब पे अभी मैंने एक वीडियो डाली बीज वाली, आप उसको देखो, किस प्रकार से अच्छे से कंटेंट उसमें मैं पढ़ा रहा हूँ आपको। शानदार तरीके से साथियों, आपका जो पूरा कंटेंट है, आपका एग्रीकल्चर, आपका यूपीजी के, आपका कंप्यूटर आपको उपलब्ध करवाऊंगा। जिन क्लासेस में क्लासेस के साथ साथ पीपीटी की आवश्यकता होगी वो भी प्रोवाइड आप सभी को करवा रहा हूँ मैं। जिनमें आपके नोट्स की आवश्यकता होगी तो देखो ये नोट्स भी मैं आपको पीडीएफ के फॉर्म में आप डाउनलोड कर सकते हैं, ये भी भैया उपलब्ध करा रहा हूँ, ठीक है। गूगल ड्राइव की सीधी लिंक दे दी मैंने नोट्स डाल के कि यहाँ से जाओ और पीडीएफ को डाउनलोड कर लो, तो ये भी आप उसमें लाभ ले सकते हैं। अगर आप कोई जॉब वगैरह कर रहे हैं तो इनको भी आप लोग डाउनलोड साथियों कर सकते हैं और शानदार तरीके से अपनी तैयारी को वहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। और कंप्यूटर, यूपीजी के सभी चीज़ें आपको प्रोवाइड की जा रही हैं, ठीक है। इनकी क्लासेस के साथ साथ इनमें भी मैं नोट्स आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा, जिससे कि आप साथ ही जुड़ के इसमें शानदार तरीके से अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकें। और फीस भले ही दो सौ निन्यानवे बहुत ही कम है, लेकिन कंटेंट देखो इसमें शानदार है। मैंने फौज थोड़ी ना यहाँ पर खड़ी है, खड़ी की है कि नहीं नहीं नाम के लिए मुझे आपको लूटना है यहाँ पर सिर्फ कि मैंने नाम हो गया कि मेरी इलाहाबाद की कोचिंग है, मेरी कानपुर की कोचिंग है, मेरी लखनऊ की कोचिंग है और आपको दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार में लूट डालो, ऐसा कुछ नहीं है। शानदार तरीके से आप जुड़ें। ये जो फीस है दो सौ निन्यानवे रुपये, आज आठ तारीख, ठीक है, नौ तारीख और दस तारीख, ये तीन दिनों में और रहेगी। आप सभी साथी इसमें ज़रूर जुड़ें। किसी को आर्थिक रूप से समस्या आती है तो आप लोग जो हमारा WhatsApp NUMBER है चौरानवे पाँच सौ दस सत्तर आठ सौ उनतालीस, इस पर मैसेज करके अपनी समस्या बता सकते हैं। कुछ अगर और हो पाएगा तो मैं वो भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा। और कंटेंट मैं यकीन दिलाता हूं आप सभी को कि निराश आप लोग कंटेंट में नहीं होगे। जो बेस्ट चीज़ है, बेस्ट कंटेंट है, आपको यहाँ पे मिल जाएगा, जिससे कि आप अपनी वन ऑफ द बेस्ट साथियों तैयारी पूरी कर पाओ, ठीक है। तो BATCH को ज़रूर बाय कर लो, जुड़ जाओ BATCH में। टीचमिंट ये आपको दिख रहा है, इस APPLICATION पे BATCH अपना चल रहा है। इसको BATCH को आप पीसी में भी अपना ओपन कर सकते हो, उसके साथ साथ आप इसको एंड्रॉयड फ़ोन में भी अपना चला सकते हो, पूरी क्लासेस को, सेट वगैरह को, सब कुछ को एक्सेस कर सकते हो। BATCH कैसे बाय कर सकते हो आप लोग, तो डिस्क्रिप्शन में आप ये जो वीडियो देख रहे हैं उसकी डिस्क्रिप्शन में साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में BATCH को बाय करने की लिंक दी गई है, तो आप उस पर जाके BATCH के लिए पे कर सकते हो। उसके साथ साथ डिस्क्रिप्शन में APPLICATION की भी लिंक दी गई है, या फिर BATCH बाय करके अगर आप पीसी पे यूज कर रहे हो तो गूगल पर डालना टीचमिंट और सीधा लॉगिन, अपना नंबर डाल के जो आप पेमेंट के समय डाल रहे हो कर लेना, आपका BATCH ओपन हो जाएगा। फिर भी किसी भी प्रकार की समस्या आती है, अगेन हमारा नंबर चौरानवे पाँच सौ दस सत्तर आठ सौ उनतालीस, इसके व्हाट्सअप पे आप मैसेज करना, तत्काल आपको आपकी समस्या का समाधान मिल जाएगा। वैसे समस्या कोई आती नहीं है, फिर भी रेयर केस में अगर कोई आई तो ये आपके लिए हर समय उपलब्ध है। और BATCH में ज़रूर जुड़ जाओ, शानदार तरीके से अपनी तैयारी करो दोस्तों। दो सौ निन्यानवे बहुत ही छोटी सी फीस रहती है, ठीक है। हम लोगों ने इस, इसीलिए, क्योंकि आप लोग लगातार दो तीन साल से EXAMgyan Mantra पे टीए के लिए जुड़े हो, तो कम से कम फीस में हम लोगों ने आपको कंटेंट उपलब्ध यहाँ पे कराया है।
और शानदार तरीके से हर एक चीज़ जो आपके सिलेक्शन के लिए साथियों इंपॉर्टेंट है और उपलब्ध कराएंगे। BATCH में हम लोग स्टडी मटेरियल तो प्रोवाइड कर ही रहे हैं, उसके साथ साथ आप जानते हैं टेस्ट भी बहुत शानदार तरीके से इसमें आपको मिल रहे हैं, ठीक है। इसमें 16 टेस्ट हम लोग डाल चुके हैं जो आपके प्रीवियस के पेपर्स भी हैं, ठीक है, एज आ प्रैक्टिस सेट वो भी हम लोगों ने यहाँ पे अपलोड अपने पूरे कर दिए हैं, उनको भी आप लगा सकते हैं। और इसी BATCH में साथियों आपको एजी के एग्रीकल्चर के अपने प्रीवियस के 5000 प्लस मोस्ट इंपॉर्टेंट और रिपीटेड क्वेश्चन भी हम लोग उपलब्ध करवाएंगे। तो इसमें नोट्स भी मिल रहे हैं आपको, क्लासेस भी मिल रही हैं, ठीक है, और प्रीवियस के क्वेश्चन भी मिल रहे हैं, प्रैक्टिस सेट भी मिल रहे हैं, हर एक चीज़ यहाँ पे आपको हम लोग उपलब्ध करवा रहे हैं। तो इसको ज़रूर आप लोग ज्वाइन कर लें। ज़्यादा बड़ी बड़ी बातें तो मैं नहीं करता दोस्तों, लेकिन इतना आपको यकीन दिला सकता हूँ कि अन्य चीज़, अन्य संस्थानों, अन्य जगहों की अपेक्षा में सबसे कम फीस में आपको सबसे बेहतरीन कंटेंट मैं यहाँ पे आपको उपलब्ध करवाऊँगा और करवा रहा हूँ, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में BATCH में जुड़ने की लिंक है, ज्वाइन करें। 8, 9 और 10 तारीख को उसमें फिर से मैंने डिस्काउंट ओपन कर दिया। और डिस्काउंट देने का कारण ये नहीं है कि बंदा कोई कहे कि सर आपके में कोई जुड़ा नहीं, मैं खुद बता रहा हूँ भाई 200 प्लस लोग ये जुड़ चुके हैं BATCH में, ठीक है। मुझे क्या आवश्यकता है आपको और डिस्काउंट देने की, लेकिन मैंने सुना कि भैया कुछ अन्य संस्थानें कह रहे हैं कि 299 वाले क्या पढ़ा सकते हैं, हम तो 1000, 2000, 3000, 4000 में पढ़ा पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो भैया देखो, आप जुड़ो BATCH में, फिर उनको बताएंगे अपन लोग कि 299 वाले आपको, ठीक है, क्या पढ़ा रहे हैं, किस प्रकार से पढ़ा रहे हैं। और जो साथी जुड़ना चाहें जुड़ें। 212 लोग ये जो जुड़े हैं सिलेक्शन के लिए, उनके हर एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ रहेगी मैं प्रॉमिस कर रहा हूँ उनको, आपको यहाँ पे उपलब्ध हो जाएगी, स्पेशली आपके जो सिलेबस के अनुसार चीज़ें। अब देखो सिलेबस मैंने आप सभी को आज से 5 माह पहले बता दिया था, तो उसी हिसाब से मैं प्रिपेयर भी इसके लिए हो रहा था कि क्या चीज़ें आपको पढ़ानी है, क्या चीज़ें पढ़ाऊँगा मैं, क्या पढ़ाना है, आयोग किन चीज़ों पे आप फोकस कर रहा है, अन्य जो पेपर हुए as for example junior assistant अपना जो 2022 के पेट से निकली थी, आईटीआई इंस्ट्रक्टर, ठीक है, जो 2021 के पेट से निकली थी, थोड़ा उनके पेपर्स को एनालाइज किया कि यूपीजी के कंप्यूटर वगैरह उनमें कैसी पूछ रहा है आयोग। तो हर एक चीज़ एनालाइज करके एज आ बेस्ट कंटेंट आपको उपलब्ध साथियों यहाँ करवाया जाएगा, प्रॉमिस इतना आपको कर रहा हूँ। चलिए मिलते हैं दोस्तों फिर अगली वीडियो में, अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय। Have a great day.